आई जיहिंद मेरे सभी देसाबासि यो भाई के जहां पर भी है जिस क्रूप में भी है वो चौडी ड्राइवर या गरेवरी submitted करते हैं किसी इसानल काड़ की बुर्स है किश्द आपके ब,पूस प्लिंदा के लिए या विजीकल एक्ट लागू हुआ है मैं माननिय श्री प्रदान मंत्री नरिंद्र मोजी जी तभी हाजोड के कुवा के सर जी कम तक हम कुछ तो रहम करो ड्राइवर में सर एक बाता हो जो चोबीस गंटे दिन में रात में गाटी चलाएगा वो कहीं ना कहीं तो गलती एक पड़ा लेगा योभा देश में ड्राइवरी कर रहा है सर पहले अन पड करते थे आपके रज्य से पहले आपकी सरकार के पहले अन पड ड्राइवरी करते थे पड़े लेके तो रोजगार करते थे सर मारगीट का हाल इतना बुरा है कि पहले ट्रांस्पोर्ट वाला बैट के देखता था कि कोई गाड़ी वाला आए आज कल आपके GST और नोट बंदी की बजयता है देश की सारी तो फैक्टरिया बंद होगी साब अब ट्रांस्पोर्ट वा बैट गे ड्राइवर देखते हैं कि कोई बाड़ा आए सर जी मतलब आपकी सरकारत पहले कॉंगरे सरकार मैं किसी पाइटिया समर्थन नहीं कर रहा मैं एक आम नागरिक हूँ एक आम नागरिक होने को और एक विववा होने के नाते अपने देश के माननिय प्रधान मंत्री जी और हमारे गिर्या मंत्री जी शिरी अमिस साजी और हमारे जो ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर है शिरी नितिन गटगरी जी जो नागपुर ते सांसाद में अभी प्रजेंट में नागपुर में ही बैठाउं सर आप एक चीज़ देखो कि आपकी सरकार आने तो पहले ना ट्रांस्पोर्ट वाले देखते थे कि कोई गाजी वाला आये बाड़ा रखा है सर आज भाड़े नहीं मिलते आज ते पांच साल पहले मैं बैंगलोर ते सत्रह फुटी केंटर का बाड़ा दिल्ली गा च्छती सजार में ले गया था साब आज आपकी सरकार के जमाने में ना पंद्रह दिन गाड़ी घड़ी होने के बाद हमें बाड़ा अठ्थाइस जार का अलवर का लेका रहा है ड्रैवरों की तनकानी निगल रही साब जिस देश में ये नियम लाग हुए ना उस देश की पहले सटके देखो वहां के नियम देखो काइदा कानून देखो सर वहां पे 200 किलोमेटर ते जादा कोई ड्रैवर गाड़ी नहीं चलाता है मालक यहां 600 किलोमेटर गाड़ी चला के लाया हूँ हैदरावाद से MP में आगया सिविनी डिस्टिक सिविनी पढ़ता है MP में 600 किलोमेटर साब एक दिन में जो ड्रैवर गाड़ी चलाएगा वो बाउजी कहीं न कहीं तो गलती करे गई मैं आपको दिखाता हूं साथियो मेरा तीन महीने के लिए सस्पेंट लाइसंस कर दिया साथ तीन महीने बाद जैसे तैसे हाथ पर जोड़ के नोकरी मिली 12,000 की पड़ा लिखा युवा होने के बाद 12,000 की देश में नोकरी मिली साथ अब उसमें भी ये नियम लागू कर द पच्छी से यारका 15,000 का बीस यारका का तैचलान भरेगा साथ मालिक तीन महीने घर बैठने के बाद साथी होगी है बीवच्चें बुड़े माबाप है ठीक किसी रईस बाप का बेटा ड्राइवरी नहीं करेगा साथ देश का कोई भी किसी रईस बिगड़े बाप की ओला अन्देर नगरी अनवूज राजा तके से रवाजी टके से रखा जा ये तो वाली बात होगी सर कि गदों ने बेटे एक जंगल में बंदर को राजा बना दिया और बंदर कभी इस डालता उस डाल प्प उस डाल प्प साथ कूद काद क्या जब पवलिग ने पूछा भाइ जोड़ के मैं एक बार फिरता निवेदन करूआ ये कम ते कम कमर्सल भानवालें को छोड़तो साब कमर्सल भान किसी रईस बाद के उलाद नहीं चलाता और मैं जानता हूँ देश में कोई भी कमर्सल भानवाला इतना खुश नहीं है जो के मतलब ऐसी गलतियां करता फिरेगा साइब नियम की भी कोई सीमा होती है यह तो अल्लिमिटेड कर दिया एक एक हजार गुना बढ़ा दिया साब एक हजार गुना पागार तो बढ़वा दो एक लाग रुपे सेलरी होगी जब ड्राइवर को यह भर पाएगा क्योंकि बावजी महीने मां 30 दिन जिस बंदेने जो काम करता हो उसमें कहीं न कहीं दिने में गलती ना करता हो एक काम बता ने यह काम ऐसा है तू गलत बोल रहा है यह काम ऐसा जिसमें बंदा कोई भी गलती करता ही नहीं तो ऑपिस का हो चाहे वो पेट्रल पंप हो चाहे वह उपीज में बैठा और गादी चला रहा हो किसी भी मंत्री ने आप बिदायक किसी भी यूनियन का काम मता दो सरकार या मिलेगी और 25 यार का चलान कट गया बाउजी दिन माले कुछ तो इस देश के गरीव ड्राइबर बाउजी गरीव आदमी का ही बेटा को ड्राइबरी करता है माले किसने भांग खाई है जो अपने घरते किसी रईस बाप का बेटा नहीं सोगा साब सोगा तो किसी गरीव का ही सोगा ना मालिक है अब आप यह बताओ जिस बंदें को 12 जार सेलरी मिलती हो उसका 25 यार का चलान कट जाए मैं देश के मेरे देश का जो सुप्रीम कोट है उनके जज हैं मैं उन तवी निवेतन करूँगा कि सर इस कानून को लागू मत होने दो कितन में गरीब मरेंगे साब्टीन मेरे पास लाइसन अभी रखा है तीन महीने आ लाइसन सस्पेंट कर दिया तीन महीने गाडी निचलाई अब 4 महीने मैं गाडी मिली तो यह कानून लागू कर दिया अब गरीव आदमी जाय तो जाय का माँ बापको क्या खिलाए अपने परव वाले थे बक्ति किसी का पता नहीं होता कि कौन मजदूरी करेगा जो लोग जो अपसर लोग जो लोग जो इस चीज़ को करवा रहा है उन्ते एक बार हाथ जोड़ के करूंगा कि साब जरूरी नहीं है आपके भी परवार में कभी आपका बेटा नहीं आपकी पोस्ट ले सकत कि सरा आप कम तकम बंदे की हैसित देखे चलान करें यह सरकार रहा है साब जो मर्जी करेंगी आप अपने दिल में थोड़ा रहम दया हो तो किसी गरीब आदमी को ना सता है जो गरीब की दौए बहुत बद्धूआ बहुत बद्धुए लगती लगती है साब गरीब आदम तो है नहीं आपको पड़े लिखे यह देश में सारे नेता अनमंत्री अनपन है क्योंकि पड़ा लिखा कोई नेता यह देश का नेता होता तो यह चीज लागू नहीं होने देता कि भाई देश में पहले यह तो देखो सार जी एस्टी नोट बंदी बैरोजगारी 25-25 दिन ग इसा सबस्क्राइब दिख रहा है क्या इस से अपने देश की बढ़ जाएगी क्या मैं तो बस देखो सर एक युवा हूं युवा आखे नाते कह रहा हूं ठीक है जी मजदूरी कर लूगा कोई दूसरा काम कर लूगा साब तीन महिने जाँ दूसरा काम कर आ बो काम फिर कर परिवार तो पालना ही है और मैंने देश का इतना कितना गरीब बहरोजिया रोज जिन का चलान कटेगा 12,000 15,000 या तक किसी की ज़्यादा साब और आपको मैं दिखा दिया हमारा सोने का और बैठने का कैसा है माले कुछ तो रहम करो कुछ तो रहम करो ए अन्नदाता यह तो गरीब गाई बेटा चलाएगा अमीर का बेटा चलाएगा नी यह तो 1947 से भी ज्यादा टेक्स बसूलने वाली बात हो गई जो अंग्रेज बसूलते थे और काम इस्ट इंडिया कंपणी जो करवाती थी न उस ते भी कही लोग गुना जादा हो गया कोई भी बेचारा ओला अब चलाने बाला ड्राइवर ते पूछलो ठारा घंटे तूटी करने कवाद चार सुर्वे निवस्ते साब मैं ओला उबर नहीं चलारा मैंने तो छोड़ दी पर मैं आपको बता रहा हूं कि शाब ओला उबर चलाने काम करने कवादी बंदे को 500 पर पांसो जिसको मतलब कोई हमारे देश के अच्छे अच्छे मतलब मिलेंगे नेता आपने तो सर जी गरीब आदमियों का बिलुकुल जैसे वो मैंना एक मर्द फिलम देगी ती उसमना करीब हो का पैंसल तक उसे सरंगता ना मरने के बाद खून कहेंचते थे वो सर आपके आता तो खून मतलब जिसकी गाड़ियां बहुत भी जिसकी चालीस यारी किस्ते पहतिस यार के भाड़े नहीं मिल रहे पच्छीज आर का चलान और हो जाए बाउजी क्या करेगा वो जैन दोस्तों यह मेरी बात अच्छी लगे तो पूरे देश में शेर करें नहीं तो भाई जिसको जैस कुझ राजा टके से रवाजी टके से रखा जाए